नमस्कार, मैं हूँ शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. STET result की घोषणा के साथ ही बढ़ते हंगामे और आंदोलन को देखते हुए शिक्षा विभाग की तरफ से एक बड़ा फैसला लिया गया है। Qualified in merit list and qualified but not in merit list, वो लोग भी अब शिक्षक बनने के योग्य होंगे। जी हाँ, अगर आपका नाम मेरिट लिस्ट में है तो भी आप शिक्षक बनेंगे और अगर मेरिट लिस्ट में क्वालिफाई होने के बावजूद आपका नाम शामिल नहीं हुआ है तो भी आप शिक्षक बनने के योग्य हैं। इसको लेकर शिक्षा विभाग की तरफ से अहम फैसला लिया गया है। क्या कुछ जानकारी है, आपको विस्तार से बताते हैं। बता दें कि जो लोग STET में क्वालिफाइड इन मेरिट लिस्ट और qualified but not in merit list दोनों को शिक्षक बहाली के लिए योग्य बताया गया है। नया सर्कुलर जारी किया गया है। सरकार के इस फैसले के बाद STET 2019 में न्यूनतम उत्तीर्णता के आधार पर घोषित क्वालिफाइड अभ्यर्थी भी अब शिक्षक बनने के योग्य हैं। इधर शिक्षा विभाग ने दूसरा बड़ा फैसला लेता हुआ, लेते हुए कहा कि वर्ष 2011 के STET पास अभ्यर्थियों का प्रमाण पत्र, जिसकी अवधि इसी माह खत्म हो रही थी, उसे जीवन पर्यंत वैलिड कर दिया गया है। 2011 STET पास सभी अभ्यर्थी भी अब 2019 के क्वालिफाइड अभ्यर्थियों की तरह सातवें चरण की शिक्षक बहाली और उसके आगे की नियुक्तियों में भाग ले सकेंगे और शिक्षक बन सकेंगे। बताते चले कि राज्य में इसी साल माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में सैंतीस हजार चार सौ चालीस पदों पर शिक्षक बहाली होने वाली है, जिसके लिए अब सभी STET पास अभ्यर्थी योग्य माने जाएंगे। वर्ष 2019 STET में 15 वर्षों की परीक्षा ली गई, जिसमें से मार्च माह में 12 विषयों का रिजल्ट जारी किया। 3 विषयों का रिजल्ट इसी सप्ताह जारी होना है। इसी के साथ bihar बोर्ड ने मेरिट लिस्ट भी जारी कर दिया है। तो आपको बता दें कि STET result की घोषणा के साथ ही bihar के अलग-अलग जिलों में अभ्यर्थियों का उग्र आंदोलन देखने को मिला। लगातार कई तरह की तस्वीरें सामने आई। News4Nation ने भी आपको अलग-अलग जिलों से तस्वीरें दिखाई। बोर्ड ऑफिस के बाहर अगर हम बात करें अभ्यर्थियों की तो उनकी तरफ से काफी ज्यादा उग्र आंदोलन किया गया था। गेट को तोड़कर अंदर घुसने की कोशिश की गई। अलग-अलग राजनीतिक दल भी इसमें शामिल हो गए और उनकी तरफ से भी अभ्यर्थियों को लेकर मांग की जाने लगी और यही वजह है कि शिक्षा विभाग को यह अहम निर्णय लेना पड़ा। आपको बता दें कि अगर आपका नाम मेरिट लिस्ट में है, इसके बाद भी आप शिक्षक बनने के लिए योग्य है और अगर नहीं भी है, क्वालिफाइड है, तो भी आप शिक्षक बनने के योग्य है। आपको बता दें कि रिजल्ट में हुई धांधली को लेकर लगातार छात्रों की तरफ से उग्र आंदोलन किया जा रहा था। इतना ही नहीं, किसी का कहना था कि तस्वीर मेरी है, रिजल्ट किसी और का है, यानी कि अलग-अलग तरह की तस्वीरें सामने आए रिजल्ट को लेकर, जिसको लेकर छात्र काफी ज्यादा गुस्से और आक्रोश में नजर आए थे। अलग-अलग राजनीतिक दलों की बात करें तो उनकी तरफ से ये कहा जा रहा था कि bihar यानी कि प्रदेश भर में अगर इस समस्या का समाधान नहीं होता है तो उग्र आंदोलन किया जाएगा। लेकिन शिक्षा विभाग ने इन सभी बातों को दरकिनार कर एक अहम फैसला लिया और शिक्षकों के हित में लिया। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।